इस्रेल में बड़ा डर बैठ गया है कि अगर इरान का बस चला तो वो इस युद्ध से कभी बाहर नहीं निकल पाएगा इरान ने अब एक ऐसी बड़ी तयारी कर लिए जिसके आगे इस्रेल और अमेरिका दोनों की फॉज बुरी तरह हार सकती है इस्रेल में इसे इरान का छुपा हुआ हमला कहा जा रहा है इरान का एलान इस्रेल का विनाश शुरू घाजा में भायंकर नरसंगार का बदला अब इरान लेगा इरान के सुप्रीम लीडर अलिखामनेई ने एलान कर दिया है कि भले ही हमास और इस्रेल के बीच सीज़ फायर हो गया हो लेकिन इरान घाजा में गिराए गए एक एक इस्रेली बम का खूनी बदलाज जरूर लेगा इरान ने यहां तक धमकी दी है कि वो इस्रेल और अमेरिका को किसी भी कीमत पर नहीं बक्षेगा और अब इस्रेल पर भीशन हमले शुरू हो चुके गाजा में एक एक बम का बदला लेगा इरान कितना बड़ा नुक्सान हुआ है इस्रेल सुरक्षाबलों यानि आईडियफ ने दावा किया है कि पिछले 24 घंटे में हमास के नौसेना बल के कमांडर को उसने मार डाला है कमांडर उमर अबुजला हमास की नौसेना बल में एक सीनियर कमांडर था कमांडर उमर अबुजला को इस्रेली सेना ने हवाई हमले में मारा है अब तर हमास के 70 से ज़्यादा कमांडर मारे जा चुके हैं कमांडर उमर अबुजला से पहले दक्षुनी खान जोनस बटालियन के कमांडर बिलाल अलकीद्रा मारा गया था जबकि उससे पहले कमांडर अयमन नोफेल और मेजर जनरल जियाद मुहिसेन भी मारे जा चुके हैं जबकि हमास कमांडर मुराद अबु मुराद, अली कादिर और मुहम्मद कटमश को भी आईडियाफ मार चुकी है इस्रेल को नहीं बचा पाएगा सीज़ फायर अब सवाल उड़ता है कि आखिर इस्रेल के सामने ऐसी क्या मजबूरी होई कि उसे हमास के साथ चार दिन का सीज़ फायर करना पड़ा इरानी सेना के दावों के मुताबिक गाजा सिटी में इस्रेली सेना को भी बारी नुकसान हुआ है इरान का यहां तक दावा है कि भले इस्रेल अपने सत्तर सैनिकों के मरने का दावा करे लेकिन हकीकत में इस्रेल के दस से बीस गुना सैनिक गाजा सिटी में सीधी जंग में मारे जा चुके है इसलिए इरान के सुप्रीम लीडर अलीख खाम ने ही चार दिन के सीजफायर शुरू होने के साथ की ऐलाम कर दिया था कि घाजा में गिराए गए एक एक इस्रेली बम का बदला लिया जाएगा इसी को लेकर इरान की राजधानी तहरान में इरान, सैनिक और लड़ाकों ने जबरदस्त प्रदर्शन किया है जिसमें इस्रेल को नक्षे से मिटाने की कस्मे खाई गई है तहरान में हुए प्रदर्शन की तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि जबर दस्त नारों के बीच एजरेल को मिताने की कसमे खाय जा रही है दर नजात मरणों फलस्तीन इकड़ाम ताइन कननदे या अन्जाम दहत बर नाउमिदी मिलत हा अज़ दोलत हा व बीताबी आनहा दर दिफाद फलस्तीन अफजूदे मी शवद पश्यमी मीडिया के मताबिक नेतनियाहु के लाख चेतावनी देने के बावजूद इरान बंकरों में छेपे अपने घातक हत्यारों से इसरेल पर बड़े हमले की तयारी कर चुका है एक अनुमान के मुताबिक इस्रेयल पर हम्पला करने के लिए इरान ने शाहिद सीरीज के आत्मधाती ड्रोन तयार कर चुका है इसके अलावा मोहाजर 10 अराश टूर ड्रोन भी इरान के बेहत गात अखतियार हैं जो इस्रेयली शहरों को तबाह कर सकते हैं हमास का साथ एरान और हजबुला जबरदस तरीके से दे रहे हैं इस्रेयल भी जानता है कि एरान के 5.75 लाक सैनिकों से जंग करना जरा भी आसान नहीं है इस्रेयल के वास सिर्फ एक दश्मलो 7.3 लाक सैनिक है इस्रेयल की 4.65 लाक के रेजर्फ फोर्स को जोड़ कर भी इस्रेयल इरान के आस पास नहीं टिकता है अब ऐसे हालात के बीच इस्रेयल का ये कहना है कि वो पूरे मिडल इस्ट में कहीं भी कभी भी बंबारी कर सकता है ये धाबा वाकई हैरान करने वाला है लगन ये भी सच है के घाजा पटी को साथ फीस्टी तक इस्रेयल तबा कर चुका है इधर तेड़ महीने से ज़्यादा की ज़ंग में लगभग 15,000 से ज़्यादा लोग घाजा में मारे जा चुके है लगभग 30,000 लोग अभी भी कभरिस्तान बन चुके उत्तरी घाजा के इमारतों में दफन है लगभग 50 दिन की ज़ंग में इस्रेयली वायुसेना ने 35,000 से ज़्यादा बम उत्तरी घाजा, दक्षनी घाजा और वेस्ट बैंक पर बरसाए हैं सत्तर से ज़्यादा हमास के कमांडर मारे जा चुके हैं इस्रेयली फोर्स ने हमास के इसलामिक जिहाद परिशत के मुक्षाले, कमांड सेंटर, सैने परिशे, दरजुनों लॉंचर पैर, एंटी टैंक पोस्ट और वाच टावर को मलबे में बदल दिया इस दोरान फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद आतनफ़ादी संगठन के सैन ने मुक्षाले को भी नश्ट कर दिया गया इसके अलाबा आईडियेफ ने हमास के कई बुनियादी धांचे को भी बरबात कर दिया इधर हमास के टॉप कमांडर इसमाइल हानिया इरान के साथ मिलकर इसरेल से लंबे युद्ध की जबरदस्त तयारी कर रहे है जरा इन तस्वीरों को देखी हमास के नेता और टॉप कमांडर इसमाईल हानिया इरान के विदेश मंत्री होसैन अमीर अब्दुल्ला हियान के बीच एक जबर्दस्ट मीटिंग हो चुकी है तावा किया जा रहा है कि कतर के राजधानी दोहा में हुई इस मीटिंग में एरान ने हमास के लीडर्शिप को साफ कर दिया है कि एरान इसरेल के खिलाफ जन्ग में उतर चुका है अब एरान की बेतहाशा सेम्य ताकत हमास की ताकत बन गई है यानी घाजा मेर अज्राइल को सर्फ हमास से नहीं, बल्की ऐरान की सेना, लवनन की हजबॉला लाराको, और हमास की सुरंग जिहादियों से जगन करने पड़ेगी. गाजा में एक एक बम का बदला लेगा एरान, लेकिन वहीं दूसरी तरफ इस्रेली सेना के होसले साथवे आसमान पर पहुँच गए हैं। जरा देखिए, कैसे? इस्रेल की एरफोर्स के चीफ मेजर जिंडल टोमेर बार ने एक टीवी चैनल पर एलान किया, कि जरूरत पढ़ने पर पूरे मिडल इस्ट में कहीं भी बम गिराए जा सकते हैं। इस्रेली वायुसेना प्रमुख की ओर से आए इस बयान को खास तौर से एरान और हेजबुल्ला के लिए चेताउनी की तरह देखा जा रहा है। इस्रेल की वायुसेना चीफ ने कहा है कि हम हमास पर चौतरफा हमले कर रहे हैं। उसको जमीन पर और जमीन के नीचे मार रहे हैं। हमारे जवानों ने हजारों आतनकवादियों और उनके ठिकानों पर हमला किया है। हमने हमास को खत्म करने की कसम खाई है और हम उनको चुन चुन कर खत्म करेंगे। हमास के किसी भी ठीकाने और मददगार को नहीं छोड़ा जाएगा। इसरायल की वायू से ना पूरे मधिपूरों में जहां भी जरूरत होगी। वहा कालिबाए के लियह फורड़ अ premiere जरूल अटיद्ग्त काको खबता ही और हमास हमास की मौजूदा से में जचमता को देखें तो उसके बास जड़ादार अधिया है इस रेल पर मौझूदा हमले में फजर 3 और फजर 5 रॉकेट का इस्तिमाल किया जा रहा है। इस रेली सेना पर कर रहा है। इस रेली सेना पर कर रहा है।